आज जो mountainPolity में हमारा फर्स्ट टॉपिक रहेगा that will be the honourable Supreme Court. The Supreme Court, courts of courts है ना, it is the apex court of India, it is the final court of appeal under the constitution of India. इसे हम सर्वोच्च न्यायालय भी बोलते हैं। ये कहाँ पे सिचुएटेड है? That is into the New Delhi. Article 124 to article 147 part 5 deals with the Supreme Court. Currently हमारे Supreme Court में 35, 34 जजेस हैं, I am sorry, 33 plus 1, 33 are the other जजेस and 1 is the CJI साहब। The current CJI of India is the honourable D Y Chandrachud साहब, वो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। Like we use the term chief justice of India, we do not use the term, एक तो यहाँ पे ठंड बहुत ज्यादा है, ओके, तो we use the term chief justice of India, not the chief justice of Supreme Court, क्योंकि वो हम सबके चीफ जस्टिस है। Like he is for the entire of the nation. जब हम एक chief justice of high court की बात कर रहे हैं तो हम एक पर्टिकुलर हाई कोर्ट के बारे में बोल रहे हैं। For example chief justice of Bengal high court, chief justice of Madras high court, chief justice of Bombay high court, तो एक पर्टिकुलर हाई कोर्ट की बात हो रही है, बट यहाँ पे हम Supreme Court की बात कर रहे हैं। तो आज हम इसमें यही जानेंगे कि हमारा Supreme Court कैसा इंस्टीट्यूशन है। पहले तो मैं आपको इसमें बता देना चाहता हूँ कि हमारे Supreme Court में जो अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस का प्रोसेस है उसको बोला जाता है, it is called as the, देखिए मैं इसे पेन भी नहीं खोल रहा कि इतना ज़्यादा ठंडा है यहाँ पर, okay, but still it is called as the collegium. Okay, collegium is the name of the process which is used for the appointment of the जजेस in the Supreme Court. अब कॉलेजियम सिस्टम होता क्या है? देखिए कॉलेजियम में the CJI will recommend the name of the other जजेस, whereas other जजेस will recommend the name of the CJI. तो ये एक अपने आप में एक थोड़ा सेंट्रलाइज्ड प्रोसेस कई बार इसे बोल दिया जाता है, और कई ऑर्गेनाइजेशंस और स्पेशली गवर्नमेंट कई बार ऐसा कहती है कि this process is not so much democratic, क्योंकि हमारे इंडिया में चाहे पॉलिटिशियंस हो वो भी डेमोक्रेसी से ही इलेक्ट किए जाते हैं, आप लोग सिविल सर्विसेज कर रहे हैं तो आप भी डेमोक्रेसी, एक डेमोक्रेटिक तरीका ही तो है मेरिट लिस्ट में आना, तो आप भी डेमोक्रेसी से ही आ रहे हैं। बट जजेस का एग्जाम भी डेमोक्रेसी के थ्रू ही है, उनका अपना एग्जाम है स्टेट जुडिशियल सर्विस का, बट कई बार वो कंट्रोवर्सी में आता है कि that it is not open to scrutiny. तो ये थोड़ा बहुत हमने कई बार ऐसा इशू देखा है कि Supreme Court में कि, अ, जो उनका अपॉइंटमेंट प्रोसेस है वो थोड़ा कंट्रोवर्शियल हो जाता है, बट हमारी Supreme Court के प्रति बहुत रिस्पेक्ट है। तो कॉलेजियम सिस्टम जैसा कि मैंने आपको बताया that it is the that the Supreme Court CJI will give the name of other जजेस, whereas other जजेस will give the name of the CJI. Suppose there is a conflict between the name of the जजेस, कि अगर ऐसा कोई कंफ्लिक्ट हो जाता है जजेस के नाम में, कि सेंट्रल गवर्नमेंट कहती है हम तो ये नाम दे रहे हैं और सीजेआई साहब कह रहे हैं तो हम ये नाम दे रहे हैं, तो at that time conflict of interest में किसका नाम सुना जाएगा, that is of the CJI. CJI साहब जो नाम देंगे वही फॉलो किया जाएगा, not of the central government. ये बहुत बड़ी बात है। तो इसलिए थोड़ा कॉलेजियम सिस्टम को रिप्लेस करने के लिए that I want to make you remember about this, थोड़ा इसको याद रखिएगा, आपके करंट अफेयर में भी आपको काम आएगा बहुत अच्छे तरीके से। कॉलेजियम सिस्टम को रिप्लेस करने के लिए जब बीजेपी नई नई आई पावर में into the what you talk about this 2014, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट बीजेपी उस टाइम एक एक्ट लेके आई जिसका नाम है एनजेएसी एक्ट, ठीक है। अब ये एनजेएसी एक्ट क्या होता है भैया, ध्यान से समझिए, बताइए। 12,000 फीट पर हम बैठे हैं और आज हम एनजेएसी के बारे में पढ़ रहे हैं, Supreme Court हमारा दिल्ली में है, चलिए फिर भी मजे की बात है। एनजेएसी होता क्या है, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन। अब इसमें इन्होंने क्या बोला, सेंट्रल गवर्नमेंट क्या प्रपोजल आई, देखो सिंपल है, इसमें ज्यादा कुछ अर्थमेटिकल कैलकुलेशन नहीं है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला कि भैया जो सीजेआई साहब का नाम है या फिर जो जजेस का अपॉइंटमेंट है उसके अंदर हम बताएंगे, ठीक है ना, उसमें एक पूरा पैनल बनाया जाएगा जिसमें प्राइम मिनिस्टर होंगे, लीडर ऑफ अपोजिशन भी होंगे, लॉ मिनिस्टर भी होंगे, ठीक है, सीजेआई साहब खुद भी होंगे, एक डिस्टिंग्विश्ड ज्यूरिस्ट होगा, ज्यूरिस्ट मतलब जिसको लॉ की बहुत नॉलेज है, ये सब लोग होंगे उसके अंदर, और and then they will give the name for the जजेस। तो इससे क्या हुआ कि Supreme Court को लगने लगा कि यार ये जो एग्जीक्यूटिव है ये तो फिर हमारे साथ इंटरफियर कर रहा है जुडिशरी के अंदर, तो ये तो बहुत प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा हमारे लिए। तो इसलिए Supreme Court को लगा कि इसमें कुछ खामियां हैं एनजेएसी एक्ट के अंदर। तो अब इसमें हुआ क्या, तो इसके एनजेएसी एक्ट बन भी गया, कांग्रेस ने भी सपोर्ट किया, सबने सपोर्ट किया इसके लिए, और ये प्रेसिडेंट साहब ने इसको पारित भी कर दिया, that is assent, with the assent of president it became the NJAC Act of 2014। But what happened that it got challenge into the Supreme Court. ये Supreme Court में चैलेंज हो गया। अब जैसे ही ये चैलेंज हुआ तो Supreme Court ने कुछ हियरिंग्स रखी इसकी, दो चार पांच हियरिंग्स हुई और Supreme Court ने एनजेएसी एक्ट को क्या डिक्लेयर कर दिया, नल एंड वॉइड, अनकॉन्स्टिट्यूशनल, जिसको आप बोलते हैं असंवैधानिक, ये असंवैधानिक डिक्लेयर हो गया। अब इससे क्या हुआ, सेंट्रल गवर्नमेंट कहती भाई Supreme Court तो फिर अपने कॉलेजियम सिस्टम पर आ गया, तो Supreme Court दोबारा घूम फिर के कहां पे, back to square one, collegium system पर ही आ गया। तो इससे हुआ क्या, देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने फिर दोबारा मोदी टू हुआ, मोदी टू मीन्स 2019 टू 2024। तो मोदी टू में श्री किरेन रिजिजू जी क्या बने हमारे लॉ मिनिस्टर। तो किरेन रिजिजू जी आते हैं नॉर्थ ईस्ट से, तो उन्होंने कहा कि I will try, कि मैं कोशिश करूंगा कि एनजेएसी के ऊपर हम कुछ अपॉइंटमेंट कमीशन बिल लाएं। तो 2021-22 में वो आया भी, बट उससे भी ज्यादा कुछ कॉलेजियम सिस्टम में इंप्रूवमेंट नहीं हो पाई, ये हमने देखा। तो इसलिए जो करंट प्रोसेस चल रहा है अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस का, that is the collegium. Okay, central government कौन सा लाई थी, NJAC Act, which was declared itself by the Supreme Court as the null and void. So ये एक छोटा सा इंफॉर्मेशन था आपके लिए about the NJAC Act. Thank you.